Hello dear friends, you are most welcome in my YouTube channel Adarsh Institute of English. आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे क्लास बीए फर्स्ट ईयर का जो आपका इंग्लिश प्रोज का फर्स्ट एसे है, टाइटल है जिसका ऑफ स्टडीज़। इस लेसन को आज डिस्कस करेंगे जो कि एक एसे है और इसके लिए लिखा है फ्रांसिस बेकन ने। बेकन जिन्हें कहते हैं फादर ऑफ इंग्लिश एसेज, ये इनकी उपाधि है, ये फेमस हैं as the father of English essays. बहुत सारे एसेज लिखे हैं, इनके बारे में मैंने डिस्कस भी किया था। जैसे कि इनके जो एसे थे, तीन एडिशन आए थे इनके। पहला आया था 1597 में, फर्स्ट एडिशन आया था 1597 में, सेकेंड एडिशन आया था 1612 में और तीसरा आया था 1625 में। ये थ्री एडिशन आए थे इनके। तीनों एडिशन में ऐसे थे। पहले में थे 10, इस तरह से इसमें कुछ ऐसे थे और इसमें कुछ ऐसे थे। तो इस तरह से इनके जो ऐसे आए थे तीन, तीन बार में आए थे, पंद्रह सौ सत्तानवे, सोलह सौ बारह और सोलह सौ पच्चीस। इस तरह से उन्हीं में जो फर्स्ट एडिशन था उसमें आया था आपका ऑफ स्टडीज़, जो पहला आया था पंद्रह सौ सत्तानवे में, इसी एडिशन में आया था आपका ये of studies. Of studies which means अध्ययन। तो इस एसे में फ्रांसिस बेकन ने अध्ययन के बारे में ही बताया है और वैसे भी वो फेमस हैं एफोरिस्टिक स्टाइल के लिए। ये क्वेश्चन ऑप्शन कई बार पूछा गया है पेपर में, ऑफिरिस्टिक, ऑफिरिस्टिक स्टाइल। अब ये पूछा जाए ये क्या होता है तो हम कह सकते हैं aphoristic is a style in which the writer describes his maximum ideas in minimum words. कि ये ऐसा स्टाइल होता है जिसमें लेखक जो एसिस्ट होता है अपने अधिक से अधिक विचार कम से कम शब्दों में वर्णन करने का प्रयास करता है। मतलब विचार अधिक से अधिक होंगे लेकिन शब्द बहुत कम यूज करेगा। उसका एक बेस्ट एग्जाम्पल है आपका ये एसे ऑफ स्टडीज। इसमें एक एक लाइन में कह सकते हैं पूरा पूरा एसे लिख दिया है इन्होंने। अब इसे देखते हैं। Studies serve for delight, for ornament and for ability. Studies means अध्ययन, सर्व होता है वैसे परोसना होता है, सेवा करना है, देना। फॉर डिलाइट आनंद देता है, फॉर ऑर्नामेंट आभूषण, ऑर्नामेंट क्या होता है आभूषण, आभूषण काम क्या है? शोभा बढ़ाना। तो यहाँ है दिखावा करना है, शोभा बढ़ाना। एंड फॉर एबिलिटी, योग्यता के लिए। तो यहाँ पर जो फ्रांसिस बेकन ये कहना चाहता है, जो अध्ययन है इनसे हमें तीन फायदे हैं। पहला फ़ायदा ये है, ये अध्ययन हमें आनंद देता है, डिलाइट देता है। ऑर्नामेंट, इससे शोभा बढ़ती है, दिखावा होता है कह सकते हैं। एंड फॉर एबिलिटी, योग्यता। जो हम अध्ययन करते हैं उस अध्ययन से हमें आनंद मिलता है और शोभा बढ़ती है और हमारी योग्यता बढ़ती है। अध्ययन से हमें आनंद, शोभा और योग्यता, इन तीनों की प्राप्ति होती है अध्ययन से। Their chief use for delight is in privateness and for and retiring, for ornament is in discourse and for ability is in the judgement and disposition of business. क्या सेंस हुआ? देयर, जो यहाँ पर देयर आया है, इस देयर का यूज हुआ है स्टडीज के लिए, अध्ययन के लिए, इसके लिए यूज किया है, यूज किया गया है देयर। तो क्या मतलब हुआ? देयर यूज, चीफ मीन्स मुख्य, यूज प्रयोग, जो अध्ययन का मुख्य प्रयोग है फॉर डिलाइट, आनंद के लिए। यदि कोई या यदि हम आनंद के लिए अध्ययन का प्रयोग करते हैं, या यदि हम अध्ययन आनंद के लिए करते हैं, इज है इन प्राइवेटनेस होता है अकेलेपन में, गोपनीय होता है प्राइवेटनेस, गोपनीयता, यह हो जाएगा अकेलापन। एंड रिटायरिंग होता है थक जाना, रिटायर हो जाना, काम से थक जाना। मतलब यदि हम स्टडी अध्ययन का प्रयोग आनंद के लिए करते हैं, या आनंद के लिए अध्ययन का प्रयोग प्राइवेटनेस में होता है और रिटायरिंग में होता है। अध्ययन का प्रयोग आनंद के लिए अकेलेपन में होता है और जब व्यक्ति थक जाता है तब होता है। मतलब कह सकते हैं जब कोई व्यक्ति जब वह थका हुआ होता है या वह अकेलेपन में होता है, अकेला बैठा हुआ होता है, तब वह अध्ययन का आनंद ले सकता है या तभी उसे अध्ययन के आनंद की प्राप्ति हो सकती है। फॉर ऑर्नामेंट दिखावा के लिए, इज है इन डिस्कोर्स होता है वार्तालाप। यदि कोई व्यक्ति दिखावा के लिए अध्ययन करता है तो वो वार्तालाप करे। कुछ लोग होते हैं ज़्यादातर ज़्यादा डिस्कस करते हैं, वार्तालाप करते रहते हैं, तो वो अपना ज्ञान दिखाते हैं, तो कह सकते हैं दिखावा के लिए ये वार्तालाप में होता है। एंड फॉर एबिलिटी और योग्यता के लिए इज है इन द जजमेंट निर्णय में, और योग्यता के लिए ये निर्णय में है। एंड डिस्पोजिशन होता है स्वभाव ऑफ बिजनेस व्यापार, व्यापार के स्वभाव में है, यानी और ये योग्यता के लिए निर्णय में है और व्यापार के स्वभाव में है। अगर पूरे अर्थ को देखा जाए तो पोइट जो हैं आपके फ्रांसिस बेकन, वो ये कहना चाहते हैं कि आनंद से, वो सॉरी स्टडीज अध्ययन से हमें आनंद की प्राप्ति होती है, या अध्ययन हम आनंद के लिए करते हैं और दिखावा के लिए करते हैं या शोभा के लिए करते हैं और योग्यता के लिए करते हैं। उनका जो आनंद के लिए या अध्ययन का आनंद के लिए जो प्रयोग है वो अकेलेपन में होता है और तब होता है जब हम थके हुए होते हैं। और ऑर्नामेंट के लिए ये जो है वार्तालाप में होता है।
एंड एबिलिटी और योग्यता के लिए ये एक निर्णय में है तथा हमारे व्यापार के स्वभाव में है। व्यापार का स्वभाव मतलब किस तरह से हम इस बात को हैंडल करते हैं या किस तरह से अपनी बात को हम पेश करते हैं, उसे कैसे निपटाते हैं या उस किसी चीज़ में हम कैसे निर्णय लेते हैं, उसमें है ये। तो ये थी इसकी फर्स्ट पैसेज। अब देखते हैं इसके आगे लिखा है, for expert man, expert man can execute and perhaps जज of particulars one by one what the general counsels and the plots of plots and marshalling of affairs come best from those that are learned. तो क्या मतलब हुआ? For expert, expert man, expert क्या होता है? एक्सपर्ट लोग जो एक्सपर्ट हो जाते हैं, एक्सपर्ट किन्हें बोलते हैं? जो व्यक्ति जैसे कोई काम कर रहा है तो जिस जो व्यक्ति अपने काम में ज़्यादा माहिर हो जाता है, एक्सपर्ट हो जाता है। जैसे कोई पढ़ा रहा है तो पढ़ाते पढ़ाते उसे बहुत एक्सपीरियंस हो गया तो उसे कह सकते हैं बहुत एक्सपर्ट है। या कोई और कोई काम कर रहा है कोई, तो उस काम में जब वो एक्सपर्ट हो जाता है, मतलब उसे हद से ज़्यादा या काफ़ी अनुभव हो जाता है, तो उन्हें कहते हैं एक्सपर्ट मैन। मतलब एक्सपर्ट मैन कह सकते हैं। एग्जीक्यूट होता है पूरा करना, जो अनुभवी लोग हैं या एक्सपर्ट लोग हैं वो पूरा करते हैं। एंड परहैप्स शायद जज निर्णय लेते हैं और पर्टिकुलर्स विशेष, जो एक्सपर्ट लोग हैं वे इसे पूरा करते हैं, अध्ययन करते हैं और शायद वे कैसी भी परिस्थितियां हों या पर्टिकुलर्स कैसी भी विशेष परिस्थितियां हों उनमें निर्णय कर सकते हैं, वन बाय वन एक एक करके। तो मतलब इस सेंटेंस को जोड़ा जाए तो कह सकते हैं एक्सपर्ट मैन, जो एक्सपर्ट मैन है कैन एग्जीक्यूट पूरा कर सकते हैं क्या, वन बाय वन एक एक करके। एक्सपर्ट लोग एक एक करके लागू करते हैं या पूरा करते हैं किसे, परहैप्स शायद जज ऑफ पर्टिकुलर्स विशेष नियमों को पूरा करते हैं या विशेष निर्णय लेते हैं। एक्सपर्ट लोग एक एक करके विशेष अपने नियम को या अपने निर्णय को लेते हैं। But the general counsels, but लेकिन द जनरल सामान्य काउंसिल सलाहें, लेकिन जो सामान्य सलाह हैं, and plots and marshalling, plots and marshalling ये हो जाएगा योजनाएं हैं, लेकिन जो उनकी योजनाएं हैं ऑफ अफेयर्स मामले कम बेस्ड आते हैं फ्रॉम दोज उनसे दैट आर लर्न जो कि शिक्षित हैं। तो क्या मतलब हो जाएगा यहाँ से, लेकिन जो सामान्य सलाह हैं और जो मार्शलिंग ऑफ अफेयर्स जो उनकी योजनाएं हैं कम बेस्ड वे आती हैं from those that are learn वे जो कि शिक्षित हैं। तो पूरी इस बात को कहा जाए तो कह सकते हैं एक्सपर्ट लोग एक एक करके अपने सभी कार्यों को या अपने सभी विशेष परिस्थितियों के विशेष नियम, विशेष नियमों में निर्णय लेते हैं। लेकिन शायद सामान्य सलाहकार होते हैं जो कि अपने कार्य में, जो अपने कार्य में निपुण हो जाते हैं या अपनी योजनाओं को निपटाते हैं, बनाते हैं, वे इस निर्णय पे कम बेस्ट, सबसे अच्छे इस निर्णय पर पहुँच जाते हैं या इस बात पर पहुँच जाते हैं जो लोग इससे शिक्षित होते हैं। आगे है टू स्पेंड, यहाँ से भी इम्पोर्टेंट है, टू स्पेंड बिताना, टू मच टाइम अधिक समय, इन स्टडीज अध्ययन में, इस स्लोथ होता है नीरस, बेकार, अधिक समय या स्टडी में अधिक समय बिताना भी नीरस है। इसका अर्थ ऐसे हो जाएगा जैसे ये टू लिखा हुआ है, ये टू क्या है, टू एक एडवर्ब है, टू है एक एडवर्ब। इस टू का मतलब वो एक तो होता है भी, ठीक है, इस भी को हम देखते नहीं, इसमें ये भी तो है नहीं, इसमें है ये अधिक के लिए यूज किया गया है और अधिक के लिए यूज करा गया है इसका, और होता है ये आवश्यकता से अधिक के लिए, मतलब कोई काम आवश्यकता से ज़्यादा हो तो आवश्यकता से तो कोई चीज़ अधिक होगी तो वो हो जाएगा बैड, यानी बैड क्वालिटी। तो हम कह सकते हैं जो इसका प्रयोग करते हैं टू का, इसका प्रयोग करते हैं बैड क्वालिटी के लिए, उसके लिए जो काम हद से ज़्यादा हो। अगर हम कह दें कि टू पुअर, ये लिख दिया जाए टू पुअर, तो इस टू पुअर का मतलब हुआ हद से ज़्यादा गरीब होना, जो कि एक बैड क्वालिटी है। ये नहीं कह सकते हम कि टू रिच, कि हद से ज़्यादा अमीर, तो ये तो क्वालिटी अच्छी हो गई। हाँ, अगर ये कह दिया रिच हटा के कह दिया टू पुअर, हद से ज़्यादा गरीब, तो ये सही है क्योंकि बैड क्वालिटी आ गई। तो इसका प्रयोग करते हैं बैड क्वालिटी के लिए। तो क्या मतलब हो जाएगा, टू स्पेंड खर्च करना, टू मच टाइम अधिक समय, इन, इन स्टडीज अध्ययन में, इस स्लॉथ, स्लॉथ मीन्स बेकार नीरस है, मतलब अध्ययन में ज़्यादा समय खर्च करना हमें नीरसता लाता है, हम इससे नीरस हो जाते हैं। टू यूज देम उनका प्रयोग करना, टू मच अधिक, फॉर ऑर्नामेंट आभूषण के लिए या दिखावा के लिए, और उसका दिखावा के लिए ज़्यादा प्रयोग करना, यहाँ ऑर्नामेंट हो जाएगा दिखावा के लिए प्रयोग करना क्या है, अफेक्टेशन होता है ढोंग, और दिखावा के लिए अध्ययन का अधिक प्रयोग करना एक ढोंग है। टू मेक जजमेंट होता है निर्णय लेना, होली पूरी तरह से, बाय the rules उनके नियमों के अनुसार, यहाँ देर का मतलब वही अध्ययन के, तो अध्ययन के नियमों के अनुसार किसी बात पर पूरा निर्णय लेना, is the humour of scholar, ये तो एक विद्वान के लिए हास्य है, एक विद्वान के लिए ये हास्य। तो क्या मतलब हुआ कि अधिक समय बिताना, कहाँ अध्ययन, अध्ययन में अधिक समय बिताना हमें नीरसता लाता है या नीरस है, और उनका दिखावा के लिए प्रयोग करना एक तरह से ढोंग है, और पूरी तरह से अध्ययन के नियमों के द्वारा ही किसी निर्णय पर पहुंचना, ये तो एक विद्वान के लिए एक हास्य है।
तो इसका पूरा अर्थ क्या हो जाएगा कि जो एक्सपर्ट लोग हैं वे अपने कार्य को पूरा करते हैं और शायद एक एक करके अपने सभी विशेष परिस्थितियों में निर्णय ले सकते हैं, लेकिन जो सामान्य सलाहकार हैं वे अपने इस मामलों को निपटाते हैं कम बेस्ट, और वे सबसे अच्छे होते हैं जो कि शिक्षित होते हैं या जिन्हें ज्ञान होता है, that are learned, जिन्हें ज्ञान होता है या जिन्हें जो लोग अनुभवी होते हैं वे अपने सभी मामलों को निपटाते हैं। और अध्ययन में ज़्यादा समय खर्च करने से हमें सुस्ती आती है या अध्ययन में ज़्यादा खर्च करना भी एक नीरसता है और उनका प्रयोग करना दिखावा के लिए एक ढोंग है और उनके नियमों के अनुसार किसी बात पर पूरी तरह से निर्णय लेना ये एक हास्य है या एक विद्वान के लिए एक हास्य है। उसके बाद थोड़ा और देखते हैं, ये लास्ट पैसेज है इसकी आज की। They perfect nature and are perfected by experience, for natural abilities are like natural plants that need pruning by study, and studies themselves do give forth directions too much at large, except they are bounded in thy in by experience. और देखते हैं इसका, दे बे परफेक्ट, वैसे होता है परफेक्ट पूरा कर देना, यहाँ पे है अच्छा बनाना, नेचर स्वभाव, दे ये स्टडी के लिए है, अध्ययन हमारे स्वभाव को अच्छा बनाता है, एंड आर परफेक्टेड और पूर्ण हो जाते हैं बाय एक्सपीरियंस अनुभव के द्वारा, और अनुभव के द्वारा ही ये अध्ययन पूरा हो जाता है। And for abilities and for natural abilities, natural means प्राकृतिक, एबिलिटीज योग्यताएँ, लेकिन जो प्राकृतिक योग्यताएँ हैं ये फॉर आ गया, प्राकृतिक योग्यताओं के लिए are like natural plants, natural प्राकृतिक प्लांट्स पौधे। एसेस्ट ये कहना चाहता है कि जिस तरह से हमारी प्राकृतिक योग्यताएँ हैं, जो हमारे अंदर एबिलिटीज़ हैं, ये प्राकृतिक पौधों की तरह हैं। दैट जिन्हें नीड आवश्यकता होती है, प्रोनिंग होता है कटाई छटाई की, जिन्हें कटाई छटाई की आवश्यकता होती है, मतलब पूरा अर्थ यहाँ से देखते हैं, वे अध्ययन हमारे स्वभाव को पूरा करते हैं और शायद अनुभव के द्वारा ही ये पूर्ण हो जाते हैं। और जो प्राकृतिक योग्यताएँ हैं वह प्राकृतिक पौधों की तरह होती है, जिन पौधों को कटाई छटाई की आवश्यकता होती है। मतलब जैसे कोई पेड़ पौधे हैं तो उन्हें काटते छांटते रहें तो उतने सुंदर रहेंगे और स्पष्ट रहेंगे, डेवलप्ड रहेंगे। जी जैसे फुलवारी होती है गार्डन में तो उसकी भी कटाई छटाई होती रहती है और मेंटेन रहती है वो, वरना फैलती रहेगी राक्षस की तरह। बाय स्टडी अध्ययन के द्वारा, एंड स्टडीज देमसेल्फ और स्वयं अध्ययन डू गिव देता है, फॉर डायरेक्शंस दिशाएँ, टू मच बहुत अधिक, एट लार्ज स्वतंत्र रूप से और बिना किसी, या एट लार्ज एक ईडियम है, स्वतंत्र रूप से मतलब फ्री। तो जो हमारा स्टडी है वह स्वतंत्रता पूर्वक बिना किसी रोक टोक के हमें सभी तरफ की दिशाएं देता है या दिशाएं दिखाता है। एक्सेप्ट सिवाय दे वे बाउंडेड जुड़े हुए हों इन बाई एक्सपीरियंस अनुभव में, केवल अध्ययन द्वारा अनुभव प्राप्त किया गया हो। तो पूरा अर्थ ही हो जाएगा कि अध्ययन हमारे स्वभाव को पूरा करते हैं और ये अनुभव द्वारा ही पूर्ण हो जाते हैं, क्योंकि जो प्राकृतिक योग्यताएं हैं वह प्राकृतिक पौधों की तरह हैं जिन्हें कटाई छटाई की आवश्यकता होती है अध्ययन के द्वारा, और अध्ययन स्वयं चारों तरफ बिना किसी रोक टोक के हमें दिशा देता है, सिवाय इस बात के कि उन्हें अनुभव के द्वारा ही या वे अनुभव में ही जुड़े हुए हों या अनुभव से ही बॉन्डेड हों। तो ये आपकी दो तीन पैसेज थी जो मैंने आज की वीडियो में देखी, और नेक्स्ट वीडियो में इसके आगे जो पैसेज है वहाँ से देखेंगे। आज की वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद दोस्तों।